संचय या रिजर्व और व्यवस्था या आयोजन या प्रोविजन दोनों कंपनी के दायित्व हैं, दोनों में अंतर इस प्रकार है। पहला, लाभ का विभाजन। संचय के अंतर्गत लाभ का बचाया गया अंश है जिसे भावी दुर्घटना के लिए संचित किया जाता है, जबकि प्रावधान लाभ हानि खाते से पूर्व निश्चित दायित्वों के लिए की गई रकम की व्यवस्था है। दूसरा, निश्चितता के आधार पर संचय पूर्व निश्चित या निश्चित राशि के लिए नहीं होता है, जबकि प्रावधान पूर्व निश्चित उद्देश्यों के लिए की गई व्यवस्था है। तीसरा, अनिवार्यता के आधार पर संचय ऐच्छिक है, लाभ के पर्याप्त होने पर इसका निर्माण किया जा सकता है, जबकि प्रावधान अनिवार्य रूप से की जाने वाली व्यवस्था है, लाभ हो या हानि व्यवस्था को किया जाना अनिवार्य है। चौथा, सामान्य या विशेष के आधार पर संचय को बनाने का उद्देश्य सामान्य है, जबकि प्रावधान या आयोजन किसी विशेष उद्देश्य की पूर्ति के लिए किया जाता है। पांचवा, व्यवस्था के आधार पर संचय लाभ हानि विभाजन खाते से संचय की व्यवस्था की जाती है, जबकि प्रावधान या आयोजन का निर्माण सदैव लाभ हानि खाता से किया जाता है। छठवां, उदाहरण के आधार पर संचय, सामान्य संचय, पूंजी संचय, अंश प्रीमियम, ऋण पत्र का भुगतान, संचय तथा लाभ हानि खाते का समाकलन शेष आदि इसके प्रमुख उदाहरण हैं, जबकि प्रावधान के अंतर्गत प्रमुख उदाहरण है कर के भुगतान के लिए प्रावधान, प्रस्तावित लाभांश, कर्मचारियों का प्रोविडेंट फंड, कर्मचारियों के लाभ की योजनाओं के लिए व्यवस्था। सातवां, चिट्ठे में प्रस्तुतिकरण के आधार पर संचय का चिट्ठे में अंशधारी कोष शीर्षक के उपशीर्षक संचय व आधिक्य यानी कि रिजर्व एंड सरप्लस में दिखाया जाता है, जबकि प्रावधान चिट्ठे में अल्पकालीन या दीर्घकालीन आयोजन के अंतर्गत दिखाया जाता है। आठवां, विनियोग। इसका व्यवसाय आठवां, विनियोग के आधार पर संचय का व्यवसाय से बाहर विनियोग संभव है, इस स्थिति में ये फंड कहलाता है, जबकि प्रावधान या आयोजन का व्यवसाय से बाहर विनियोग संभव नहीं है।
अब बैलेंस शीट का दूसरा जो पक्ष है जिसे हम संपत्ति पक्ष कहते हैं, वहाँ पर किस प्रकार से प्रविष्टि की जाएगी, कौन-कौन से शीर्षक होंगे, उन शीर्षकों के कौन-कौन से उपशीर्षक होंगे, इस पर एक नज़र डालें तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जब हम बात संपत्ति की करते हैं तो अगर हम कंपनी अधिनियम के अकॉर्डिंग देखें तो कंपनी अधिनियम दो के अनुच्छेद तीन के अंतर्गत हम संपत्तियों का ब्यौरा यहाँ पर लिखते हैं। वास्तव में यहाँ पर संपत्तियों को दो भागों में वर्गीकृत कर दिया जाता है। एक पहला जो है वो है गैर चालू संपत्ति, जिन्हें हम कहते हैं नॉन करंट एसेट्स, और दूसरा जो भाग है वो है चालू संपत्तियों का, जिन्हें हम कहते हैं करंट एसेट्स। अब आइए देखते हैं कि नॉन करंट एसेट्स और करंट एसेट्स में किन किन संपत्तियों को शामिल किया जाता है। तो बात अगर हम करें नॉन करंट एसेट्स यानी कि गैर चालू दायित्व की, तो वास्तव में इसका आशय उन संपत्तियों से होता है जो चालू संपत्तियां नहीं हैं। अब अगर हम ये कह दें कि जो चालू संपत्ति नहीं है, तो फिर हमको ये जान लेना जरूरी है कि कौन-कौन सी संपत्तियां चालू संपत्ति नहीं है, इसलिए वो गैर चालू संपत्ति है। तो चालू संपत्तियों का संबंध ऐसी संपत्तियों से होता है जो कंपनी अधिनियम 2013 के अनुच्छेद तीन के अंतर्गत चालू संपत्ति मानी जाती है, जबकि वो निम्न में से जो हम यहाँ पर देख रहे हैं उनमें से किसी एक शर्त को पूरा करें। पहली शर्त ये है कि इसमें जिन संपत्तियों पर व्यय किया जाता है उनके जो लागत है उसके सामान्य संचालन के में सामान्य संचालन चक्र जो होता है उसमें वसूल होने की संभावना होती है। और दूसरी बात, इनके विक्रय की और उपभोग के यानी कि कंजम्पशन करने के लिए इनको प्रयोग में लाया जाता है। दूसरा एक शर्त ये भी हो सकती है कि संपत्ति जो है ये मुख्यतः व्यापार के लिए रखी गई हो, उनके जिस प्रकृति का वो व्यापार हो उसके लिए उस संपत्ति का क्रय किया गया हो। चालू संपत्तियों की हम बात करते हैं तो तीसरी ऐसी संपत्ति, एक ऐसा शर्त इसमें आती है जिसके अंतर्गत जो विवरण तैयार होता है उस तिथि के 12 माह के अंदर इन संपत्तियों को वसूल होने की इनकी संभावना बनी हुई हो 12 माह के अंदर, यानी कि संचालन जो चक्र होता है उसके अंदर। और साथ में एक शर्त ये भी है कि ये जो संपत्तियां हैं ये रोकड़ अथवा रोकड़ तुल्य है और जब तक ये किसी ऐसे दायित्व के विनिमय या प्रयोग के लिए प्रतिबंधित ना हो जाए जो कि बैलेंस शीट के बनाने की तिथि के 12 माह के बाद निपटाई जाएंगी, क्योंकि वो लंबी अवधि हो जाएगी, दीर्घकालीन अवधि हो जाएगी और फिर वो चालू संपत्तियों की शर्त से बाहर हो जाएगी। तो इस पूरे मैटर को समझने के लिए आइए हम कुछ एग्जाम्पल को देखते हैं।